Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं अभिषेक कुमार। Magnet Brains अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कंप्लीट एनसीईआरटी बुक, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर और बेस्ट पब्लिशर्स की बुक आपको कंप्लीट थ्योरी और कंप्लीट सॉल्यूशंस के साथ यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। इसी के साथ में एक अकेला ऐसा चैनल जो आपको 100% फ्री एजुकेशन के साथ तैयारी करवा रहा है ओलंपियाड एग्जाम और NTSE एग्जाम की भी। तो ये सारा कंटेंट आपको 100% फ्री एजुकेशन के साथ यहाँ मिल रहा है। अब 100% फ्री एजुकेशन का मतलब ये एकदम नहीं कि कंटेंट के साथ किसी तरह की कोई गुंजाइश रखी है, सारा बेस्ट कंटेंट आपको सारी बेस्ट फैकल्टीज के द्वारा ही यहाँ पर डिलीवर किया जा रहा है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम इस वीडियो को। तो इस वीडियो में हम लोग कवर कर रहे हैं डीपीपी 2 को, एक ऐसी शीट, एक बहुत प्यारा टॉपिक जो आपको मेरे पीछे भी दिख रहा है, Paper Cutting. तो एक बहुत प्यारा टॉपिक और उम्मीद करता हूं आपने इस टॉपिक का थ्योरी अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा और डीपीपी 1 और डीपीपी 2 में दिए हुए सवालों को आपने खुद से सॉल्व किया होगा। और अगर ऐसा नहीं है तो एक छोटा सा सजेशन मैं आपको देना चाहूँगा। सजेशन ये कि जैसे ही अभी क्वेश्चन मैं आपको दिखाऊंगा, ये क्योंकि आप सॉल्यूशन वीडियो वॉच कर रहे हैं तो इस सॉल्यूशन वीडियो में जैसे ही सवाल आपके पीछे आए तो आप उन सवालों को वहीं पे रोकें, ठीक है, मतलब वीडियो को वहीं पॉज करें, एक बार खुद से सॉल्व करें और फिर उसका सॉल्यूशन वॉच करें। तो इससे फ़ायदा आप ही को मिलेगा क्योंकि आप में वो कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ क्वेश्चंस आपसे आसानी से बन रहे हैं, सवाल आसानी से सॉल्व हो रहे हैं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और इस शीट में मतलब डीपीपी 2 जो आप देख रहे हैं Paper Cutting की, तो ये नॉन वर्बल का पार्ट है। अब नॉन वर्बल में हम हमेशा आपको समझाता हूँ, नॉन वर्बल का मतलब ऐसा टॉपिक जो आपको बेसिकली ड्राइंग्स के साथ दिया जाता है। तो यहाँ पे आपको कुछ ड्राइंग्स दिखेंगी, कुछ चीज़ें बनी होंगी जहाँ पे किसी पर्टिकुलर पैटर्न को फॉलो किया होगा और उसी पैटर्न को आपको पकड़ना है और आगे की चीज़ों को जवाब देना है, ठीक है। तो चलिए इसका जो पहला सवाल था इस शीट का वो कुछ इस प्रकार से था आप लोगों के सामने। अब सवाल के ऊपर कुछ डायरेक्शंस लिखे हैं और उन डायरेक्शंस को पढ़ना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यही हमें पूरी हिंट दे देते हैं। अगर मैं डायरेक्शंस आपको समझाऊं तो एक कॉमन डायरेक्शन सब 10 क्वेश्चंस के लिए लिखा था, तो डीपीपी 1 में, डीपीपी 2 में आपको यहाँ पे दिए थे 10 सवाल। उन 10 सवालों के ऊपर एक कॉमन डायरेक्शंस दिए हुए हैं, उन डायरेक्शंस को हम रीड कर लेते हैं। इन द फॉलोइंग क्वेश्चंस, मतलब दिए हुए सवालों में तीन फिगर हैं एक्स वाई जेड, ठीक है, showing a sequence of folding a paper. और ये एक पर्टिकुलर सीक्वेंस फॉलो कर रहे हैं जिसके हिसाब से मतलब जो डॉटेड लाइंस हैं इस पेपर को इन डॉटेड लाइंस के अलोंग आप फोल्ड कर रहे हैं और फोल्डिंग का जो डायरेक्शन है वो भी आपको एरो वाइज यहाँ पर दिया हुआ है। क्लियर है ये चीज? तो यहाँ पे देखिएगा कि ये डॉटेड लाइन है और ये एरो नीचे की तरफ बना है, that means इस पेपर को हमने डायगनली ऊपर से नीचे की तरफ फोल्ड किया। देन उसके बाद ये एरो आपका राइट से लेफ्ट की तरफ बना है, इसका मतलब ये कि जब पेपर फोल्ड हो चुका है तो हमने उसको अगेन राइट से लेफ्ट की तरफ फोल्ड किया है।
और फिर उसके बाद हमने उसमें कुछ कटिंग्स बनाई हैं। और अगेन जब इस पेपर को मैं रीओपन करूंगा तो किस तरह का डिजाइन आपको दिखने वाला है। तो ये पूरे का पूरा टॉपिक एक इमेजिनेशन पे भी डिपेंड है, मतलब आप कितनी जल्दी चीज़ों को इमेजिन कर पाते हो, कितनी जल्दी जवाब दे पाते हैं। इसी चीज़ की चेकिंग के लिए मतलब आपका मेंटल एबिलिटी टेस्ट लिया जा रहा है, आपकी मेंटली स्टेटस को जानने के लिए कि आप कितनी जल्दी चीज़ों का एक्शन ले पाते हैं, डिसीजन ले पाते हैं और जवाब दे पाते हैं। क्लियर है? तो यहाँ पे यही आपको दिया हुआ है, the figure depicts the cut made on the folded paper. और जो आपका जेड पार्ट है इसके अंदर ये बताया है कि जो हमने कट्स बनाए हैं, चाहे सर्कल बनाए हैं, रेक्टेंगल बनाए हैं, यहाँ पे हमने ट्रायंगल बनाए हैं, ठीक है। और जब हम वापस इस पेपर को ओपन करते हैं तो किस तरह का फिगर हमें सामने मिलेगा। Select the answer from the alternative, मतलब ये आपको ए बी सी डी ये आपको आंसर्स दिए हैं और इन आंसर्स में से कोई एक जवाब सही है, ठीक है। तो resemble the third figure when it is unfolded. Unfolded का मतलब जब ये थर्ड फिगर को अनफोल्ड किया जाएगा, जब पेपर को वापस खोला जाएगा तो आपके सामने ये शेप बन के आएंगे, ठीक है। अब इसमें से कौन सा शेप बन के आएगा इस चीज पे हम ध्यान देंगे। चलिए, तो यहाँ पे अगर इस क्वेश्चन नंबर वन को मैं देखूं तो एक पेपर था, ठीक है। वो पेपर कहाँ दिया? पेपर दिया अंदर, ठीक है। तो ये जो अंदर बॉक्स बना हुआ है ये पेपर है। अब इस पेपर को अगर मैं यहां से क्या करूं, फोल्ड कर दूं, कहां से, ऊपर से नीचे की तरफ, मतलब राइट से ऊपर से नीचे की तरफ फोल्ड कर दूं तो एक ट्रायंगल मिलेगा। उस ट्रायंगल को अगेन मैं फोल्ड कर दूं और यहां पर अगर एक कट लगा दूं तो कोई एक कट हम पकड़ लेते हैं। अगर ये कट लगा दूं और इस पेपर को दोबारा ओपन किया जाए तो आप बात को समझिएगा, एक कट तो यहां पे जो था, अब हमें वापस चलना है इसी सीक्वेंस में। जब अनफोल्ड कर रहे हैं तो उसी सीक्वेंस में अनफोल्ड करना है जिस सीक्वेंस में हमने फोल्ड किया था। इसको देखना, ये पेपर अभी इधर फोल्ड है, इस पेपर को वापस जब मैं खोलूंगा तो जो ट्रायंगल आपने, जो रेक्टेंगल यहाँ काटा था, जो एक कट बनाया था, एक बॉक्स आपने बनाया था, वही बॉक्स आपको यहाँ पे एज पे कटा हुआ मिलेगा, ठीक है। और इसी पेपर को जब मैं वापस इस साइड पे खोलूंगा तो ऑलरेडी यहाँ पर एक कट था, यहाँ पर एक कट था, और जब ये पेपर इस साइड खुल रहा है तो इस साइड खुलने का मतलब ये है कि जो कट नीचे था ये जब खुलेगा तो ये कट ऊपर पहुंच जाएगा, मतलब आउटर बाउंड्री पे यहाँ पे कट होगा और यहाँ पे कट होगा। इस कट को अगर मैं सब जगह पे वॉच करूं तो आप क्या देख रहे हैं, आप देखेंगे कि देखिए इस तरह के जो कट्स हैं जो एजेस के ऊपर हैं बाहर, वो चार जगह दिख रहे हैं, एक दो तीन चार यहां पर है, ठीक है। बट यहां देखिए ऊपर कोई कट हमें नहीं मिल रहा, तो बी फिगर यहां हो गया गलत, ठीक है। अगेन यहां पे कट दिख रहा है, ये कट दिख रहा है, ये कट दिख रहा है, ये दिख रहा है, यहां पर मुझे ऊपर कट नहीं दिख रहा, इसका मतलब डी ऑप्शन भी हो गया गलत। अब इससे आपको क्या समझ आया कि जब मैंने एक कट को पकड़ा तो दो फिगर यहां पे गलत हो गए। अब मेरा जवाब जो है वो ए या सी में से है, पहली चीज ये बहुत क्लियर हो गया व्यू।
चलिए मूव करते हैं अगर मैं सर्कल्स की तरफ, तो सर्कल्स पे देखिएगा कि अगर ये सर्कल है और ये सर्कल है और इस पेपर को अगर मैं वापस नीचे खोलता हूं तो ये वाला सर्कल जब इस साइड वापस अनफोल्ड होगा तो जो सर्कल यहां पर है वही सर्कल यहां बन जाएगा, और जो सर्कल इस कट के अलोंग यहां पर था वो कट के अलोंग मुझे यहां मिलेगा। क्लियर है? तो मतलब एक साइड पे अगर इस पेपर को मैं देखूं कि इसमें चार क्वार्टर कट रहे हैं, मतलब आपने पेपर को कुल मिला के ऐसे फोल्ड किया था, जब आप ओपन कर रहे हैं तो एक सर्कल यहाँ, एक सर्कल यहाँ, बीच में कट, फिर यहाँ पे बीच में कट, एक सर्कल यहाँ, एक सर्कल यहाँ, और यहाँ पे जो कट था इसके भी दोनों अलोंग आपको सर्कल्स मिलेंगे। तो इस तरह का बनने वाला फिगर आपको यहाँ कहाँ दिख रहा है? आप कहेंगे सर सी फिगर दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे एक एक ही सर्कल दिख रहा है मुझे, एक एक सर्कल नहीं कटे हैं, दो दो सर्कल कटे हैं। अगर आप ध्यान से देखें तो दो सर्कल अगर यहाँ कटे हैं और पूरे पेपर को अगर अनफोल्ड किया जा रहा है तो टोटल मुझे दो, दो, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ सर्कल मिलेंगे और वो आठ सर्कल मुझे यहाँ दिख रहे हैं। तो मैं कहूँगा जो बेस्ट ऑप्शन है वो है सी ऑप्शन। क्लियर है? बाकी सब गलत। तो इस प्रकार से हमने क्वेश्चन नंबर वन में सी मार्किंग की है। आगे बढ़ जाइए। तो हम आंसर चेक कर लेते हैं यहाँ पर। जल्दी सॉल्व करने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि कोई एक कट को पकड़ लो। चलिए आंसर चेक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ग्रीन टिक भी मेरा सी ऑप्शन पे आया। आप मेरे पीछे देख रहे हैं कि ऑप्शन सी पे ही हमारा ग्रीन टिक आया। तो इस प्रकार से हमने क्वेश्चन नंबर वन को सॉल्व कर लिया सिर्फ एक कट पकड़ के। टिप एंड ट्रिक मैंने यहाँ पे क्या दी है, तो टिप एंड ट्रिक यही है कि जैसे पेपर को फोल्ड किया है वैसे ही पेपर को अनफोल्ड करना है। कोई एक कट को पकड़ के चलना है, एक कट से आप मैक्सिमम करेक्ट आंसर की तरफ पहुंच सकते हैं। क्लियर है? मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। सेकंड सवाल क्या बोल रहा है, बोर्ड कर दिया यहाँ पे क्लियर। क्वेश्चन नंबर टू हमें क्या कह रहा है, इसको देखिएगा। एक पेपर है और इस पेपर में अगर आप एरो देखें तो ये एरो ऊपर से नीचे की तरफ बना है। दैट मीन्स मैंने पेपर को ऊपर से नीचे की तरफ फोल्ड किया और जब मैंने पेपर को ऊपर से नीचे की तरफ फोल्ड किया तो अगेन मैंने राइट से, सॉरी लेफ्ट से राइट फोल्ड किया है। तो यहाँ पे लेफ्ट राइट का बहुत ध्यान रखना, अपसाइड डाउन का बहुत ध्यान रखना है, क्योंकि जैसे पेपर को हम फोल्ड कर रहे हैं वैसे ही अनफोल्ड भी करना है। अब जब पेपर मेरे पास सिर्फ इतने टुकड़े में मिल गया तो यहाँ पे मैंने एक कट लगा दिया, ठीक है। पेपर पे मैंने क्या किया, मैंने पेपर पे कट लगा दिया। तो देखिए मैंने पहली बात तो एक पूरे पेपर को चार पार्ट में डिवाइड किया। अगर आप ध्यान से देखें तो ऊपर से नीचे फिर इधर से उधर, जब पेपर दोबारा अनफोल्ड होगा तो ये पेपर आपको चार पार्ट्स में बटा हुआ दिखेगा। क्रीज जो है वो चार पार्ट में बनी हुई दिखेगी। सिर्फ इस टुकड़े की अगर मैं बात करूं, ब्लू पेन का यूज कर लूं, तो इस टुकड़े के अंदर आपको एक कट मिला हुआ है यहां पर।
ठीक है, ये है वो कट। और इसी कट को अगर पेपर को मैं अनफोल्ड करूंगा, बात को समझना, पहले इधर से इधर फोल्ड किया था, अब इधर से इधर अनफोल्ड करूंगा तो जो कट एज के ऊपर था वही कट मुझे यहां बना हुआ दिखेगा। और इसी पेपर को जब मैं ऊपर की तरफ अनफोल्ड करूंगा तो ये कट यहां और यहां कट मुझे मिल जाएगा। बस खत्म, इतने ही कट थे, तो टोटल चार कट मिलेंगे। कहां पर? आपके साइड्स पे, अपोजिट साइड्स पे आपको दो और दो, चार कट मिलेंगे। ऐसा कौन सा फिगर यहां पर है? तो अगर आप देखें तो देखिए यहां पर चार कट्स तो मिल रहे हैं, लेकिन ऊपर और नीचे कट नहीं था। कट कहां था? लेफ्ट और राइट पे कट था, ठीक है, ऊपर और नीचे कोई कट नहीं है। तो इसका मतलब देखिए सी फिगर यहां गलत हो गया, डी फिगर यहां गलत हो गया। अब ऊपर से नीचे की तरफ इसमें भी कट नहीं दिख रहा, इसमें भी नहीं दिख रहा, ठीक है। कितने कट दिख रहे हैं? एक, दो, तीन, चार। इधर देखिए एक, दो, तीन, चार, लेकिन ये जो कट है ये अंदर की तरफ है एकदम। मैं देख लेता हूं, देखिए ये फिगर कुछ ऐसा बना हुआ आपको दिखेगा, ऊपर सीधी लाइन गई है, यहाँ पे एक टी फॉर्मेशन, फिर ये कट मिला आपको, ठीक है, और यहाँ से ये पेपर ऐसा नीचे, फिर ये पेपर अंदर की तरफ है, ठीक है। अब यहाँ से ये नीचे की तरफ है, लेकिन यहाँ पे भी एक कट है, तो ये पार्ट मुझे बाहर निकला हुआ दिखा है। अब ये पार्ट अगर बाहर निकला हुआ दिख रहा है, मतलब ये पार्ट मुझे यहाँ निकला हुआ दिख रहा है, यहाँ पे कहीं नहीं दिख रहा है, यहाँ पे दो पार्ट निकले हुए दिख रहे हैं बाहर की तरफ, तो ये गलत फिगर है ए वाला। मैं कहूँगा इसका करेक्ट आंसर है बी ऑप्शन। आपको ध्यान रखनी है चीजें, छोटी छोटी बातें हैं जो यहाँ पे बहुत ध्यान रखने वाली हैं। कट तो है अंदर की तरफ, आप देखिए एक कट ये है, एक कट ये है, दो, फिर ये तीन और यहाँ पे चार, ठीक है। तो यही करेक्ट आंसर है बी ऑप्शन। चेक कर ले, देखिएगा ग्रीन टिक भी हमारा बी ऑप्शन पे ही हमें दिख रहा है। तो इतना आसान होता है। यहाँ पे प्रॉब्लम ये थी कि बाहर की तरफ ये जो बनने वाली दो चीजें थी, ये दो बार्स दिख रहे थे, ठीक है। और सबसे बड़ी बात कि ये सीधी लाइन दिख रही है, तो ये जो बीच में पार्ट आ गया ये वैसे भी आपको जवाब दे रहा है कि ये ऑप्शन गलत है, ठीक है, ये बीच वाली लाइन नहीं दिखनी चाहिए। तो कुल मिला के क्वेश्चन नंबर टू तक आपने चीजों को कर लिया है सॉल्व। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है, अगर इसको आप देखेंगे तो ये और आसान हो जाता है। यहाँ पे जो पेपर है आपके पास, ये पूरा एक पेपर है ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पे मैं मार्किंग कर देता हूँ ब्लू पेन से, ये है, और इसको फोल्ड किया है आपने सिर्फ वर्टेक्स की तरफ से अंदर की तरफ। जब आपने अंदर की तरफ फोल्ड किया तो ये यहाँ पे इस तरीके से आपको फोल्ड दिखेगा, और यहां से जब अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे तो आप ध्यान देंगे, देखिए जब एरो इधर बना है that means ये पूरा पेपर फोल्ड कर दिया, तो ये पूरा पेपर ऊपर की तरफ फोल्ड हुआ है, मतलब जो मेन पेपर है हमारा वो ये है अब फोल्ड होने के बाद।
ये है सिर्फ पेपर और यहाँ पे हमने दो सर्कल्स पंच कर दिए। जैसे ही हमने दो सर्कल पंच किए और वापस इस फिगर को हम नीचे की तरफ खोलते हैं, क्योंकि जैसे फोल्ड किया था वैसे ही अनफोल्ड करना पड़ेगा। ऊपर से जब नीचे की तरफ खोलेंगे तो ये दो सर्कल यहाँ बनते हुए दिखेंगे, ठीक है। और ऊपर से जो पेपर अंदर की तरफ फोल्ड किया हुआ था अगर उसको खोल दें तो दो सर्कल यहाँ पे भी बनते हुए आपको नजर आएंगे, ठीक है। तो कुछ इस लाइन में आपको कितने चार और चार आठ सर्कल इस लाइन में नजर आएंगे। वो आठ सर्कल इस लाइन में सिर्फ मुझे बी ऑप्शन में दिख रहे हैं। हमने ट्रायंगल तो कहीं काटा ही नहीं था, अगर दिए हुए फिगर्स में भी आप देखें तो हमने ट्रायंगल का कट कहीं नहीं लगाया है, ठीक है। बट यहाँ पे ट्रायंगल्स के कट दिख रहे हैं, तो ये ट्रायंगल्स वैसे भी गलत हो जाएंगे, सिर्फ सर्कल्स आएंगे। हम आंसर चेक कर लेते हैं। यस, देखिए बी ऑप्शन पे ही हमारा ग्रीन टिक आया है, तो देखते भी जवाब आ रहा है। ट्रायंगल का कट हमने कहीं नहीं लगाया, हमने पंच किया है सर्कुलर, तो सर्कुलर फिगर ही हमें बनता हुआ नजर आएगा पूरे पेपर को अनफोल्ड करने के बाद। इस प्रकार से आपने तीन क्वेश्चन कर लिए यहाँ पे सॉल्व। टोटल है टेन क्वेश्चंस। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या कह रहा है इसको देखिएगा। फोर्थ क्वेश्चन में ये कह रहा है कि मैंने पूरे पेपर को लेफ्ट से राइट की तरफ मोड़ा, जब मोड़ दिया तो फिर ऊपर से नीचे और यहां से लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड की तरफ चीजों को फोल्ड किया। तो अब जो फोल्डेड पेपर है अगर मैं उनके कॉर्नर्स को इस तरीके से कट लगा दूं, ठीक है, और पेपर को दोबारा ओपन किया जाए तो देखिए बात को समझिएगा, यहां पर था ये बॉक्स, ठीक है, इतना ही पेपर का टुकड़ा था ये जो हमें मिला, ठीक है, और ये वाला साइड क्योंकि इधर फोल्डेड था और आपने कट ऐसे लगाया था, तो जब आप पूरा पेपर ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे बीच में इतना पार्ट कटा हुआ मिलेगा, होल मिलेगा यहाँ पर, क्योंकि आपने देखिए सेंटर पॉइंट पे वर्टिकल कट लगा दिया। जैसे ही मैंने सेंटर पे कट लगा दिया तो सेंटर मुझे स्क्वायर टाइप में या काइट टाइप में एक शेप बनाता हुआ, यहाँ पे रोम्बस टाइप में एक शेप बनाता हुआ, एक क्वाड्रिलेटरल बोल लूं, चार साइड के इस तरीके से कट सेंटर में दिखेंगे। और सेंटर के कट या तो मुझे बी में दिख रहे हैं या मुझे डी में दिख रहे हैं। यहाँ पे सी ऑप्शन गलत है और ए ऑप्शन गलत है, पहली बात, ठीक है, क्योंकि सेंटर में बन रहा फिगर वो कुछ इस तरीके से बन रहा है जो आपको इस तरीके से ना मिलते हुए, अच्छा सॉरी दो मिनट, यहाँ पर एक गलती हुई है हमसे। गलती ये हुई है कि सेंटर में जो हमें कट मिलेंगे, क्योंकि हमने ऐसे काटा है ना, और पेपर को जब नीचे की तरफ खोलेंगे तो पेपर को हम इधर भी खोलेंगे तो सेंटर का कट जो है वो कुछ इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से ही दिखने वाला है। डायमंड शेप बोल रहे हैं, तो डायमंड शेप ए और सी में मिलेगा, ना कि बी और डी में मिलेगा, ठीक है, ए और सी में डायमंड शेप मिलेगा।
अब बात आ जाती है कॉर्नर्स की, मतलब ये जो सेंटर में कट लगाए हैं ये कैसे हैं, रेक्टेंगुलर कट्स हैं, मतलब ऐसे स्ट्रेट लाइंस काटी हैं या वी शेप काटा है। तो ये चीज आपको यहीं से समझ आ जाएगा। आप जब देखेंगे कि पेपर को जब मैं वापस खोल रहा हूँ, यहाँ पे ये पेपर इधर फोल्ड हुआ हुआ है, इधर फोल्ड हुआ है, मतलब ऐसे फोल्ड हुआ है, तो यहाँ पर ये वी कट लगा है। तो इसका मतलब जब पेपर नीचे की तरफ वापस खुलेगा तो यहाँ पे आपको एक वी कट मिलने वाला है। तो यहाँ पे हमें जो कट मिलेगा वो वी कट मिलेगा, ना कि इस तरीके से कट मिलेगा। तो मैं कहूँगा इसका आंसर सी ऑप्शन है, ए भी गलत है। ठीक है, तो यहाँ पे सेंटर में बन रहा है डायमंड और एजेस पे बन रहा है यहाँ पर वी शेप। क्लियर है? तो ये इसका आंसर है करेक्ट सी ऑप्शन। देख लेते हैं, यस ग्रीन टिक भी हमारा सी ऑप्शन की तरफ ही हमें नजर आया। चलिए, तो चार क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिए, मूव करते हैं इसके फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ। फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है इसको देखिएगा। फिफ्थ क्वेश्चन में ये कह रहा है कि यहाँ पे जो आपका ये स्ट्रेट लाइंस है और यहाँ पे जो सेमी सर्कल बना है, ठीक है, अगर सिर्फ इतना पीस ले लूँ मैं पेपर का और ये इसको इधर कैप्सूल शेप दिख रहा है, ये कैप्सूल शेप का अगर सेमी सर्कल अंदर की तरफ फोल्ड कर दूं, इधर से भी सेमी सर्कल अंदर की तरफ फोल्ड कर दूं और इधर अगर मैं कोई सर्कल कट कर दूं, तो क्योंकि ये अंदर कट है, ये वापस जब खुलेगा तो आपको एक सर्कल यहाँ मिलेगा, एक सर्कल यहाँ मिलेगा, एक सर्कल यहाँ मिलेगा, एक सर्कल यहाँ मिलेगा। तो इधर आपको दो नीचे दो ऊपर मिलेंगे, तो दो सर्कल नीचे दो सर्कल ऊपर मिलेंगे। ठीक है, तो ये सी ऑप्शन इसका सही है। देखिएगा सिंगल सिंगल सर्कल हमें नहीं मिलेगा, हमें दो सर्कल, क्योंकि पेपर जो था वो कैप्सूल शेप में था, ऐसा था, ऐसा था और यहाँ पे था। अगर यहाँ कोई चीज मैं पंच कर रहा हूँ और पेपर अगर अंदर की तरफ फोल्ड था, वापस ओपन करने के बाद यहाँ पे दो सर्कल मिलेंगे हमें, तो ऊपर दो सर्कल नीचे दो सर्कल मिलेंगे। और ऐसा फिगर सिर्फ हमें सी ऑप्शन में दिख रहा है और कहीं नहीं दिख रहा। क्लियर है ये चीज, क्योंकि हमने और कहीं कट नहीं लगाया है। सिंगल सेंटर में ये जो डायमंड बना हुआ है, ये सिंगल डायमंड यहाँ पर सेंटर में नजर आ रहा है और किसी तरह का हमने सर्कल पार्ट में कोई कट नहीं लगाया है। जो हेमिस्फीयर एजेस पे लगे थे, लास्ट में एंड्स पे लगे थे, उनमें किसी तरह का कट नहीं था, इसलिए मैं डी ऑप्शन को यहाँ गलत बोल रहा हूँ। ठीक है, डी भी इसलिए गलत है, बी भी इसलिए गलत है। क्लियर? और ऊपर दो सर्कल ऊपर और नीचे राइट और लेफ्ट में दिख रहे हैं, तो राइट और लेफ्ट में बन रहे सर्कल सिर्फ सी ऑप्शन में दिख रहे हैं। तो मैं कहूंगा क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर सी है। बोर्ड कर लेते हैं क्लियर, आंसर सी देख लेते हैं। यस, देखिए ग्रीन टिक भी सी पे ही आ रहा है। तो इस प्रकार से आपको चीजें करनी बहुत आसान हो जाती हैं।
मुझे कमेंट बॉक्स में बताते जाइए यहाँ तक आप लोगों के आंसर सही हैं क्या, जो आप लोगों ने खुद से अटेम्प्ट किए, आपके आंसर सही मार्क कर रहे हो आप या नहीं। कमेंट बॉक्स में मैं आप लोगों का वेट करूंगा। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। सिक्स्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो सिक्स्थ क्वेश्चन में ये कह रहा है, इसमें एक सर्कुलर पेपर लिया है इन्होंने। अब ये जो सर्कुलर पेपर लिया है, अगर मैं इसको रेड पेन से यहाँ पर डार्क कर दूं और यहाँ पे इन्होंने कहा है कि अगर मैं इसका कर्व्ड पार्ट यहाँ से कॉर्ड खींचूं, कॉर्ड है, डायामीटर तो नहीं दिया, पहले ये क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कॉर्ड दी है, डायामीटर नहीं दिया। अब इस कर्व्ड पार्ट को अगर मैं अंदर की तरफ फोल्ड करूं तो ये कर्व्ड पार्ट पूरा इधर से मैं इमेजिन करूंगा इस तरीके से फोल्ड हुआ। देखिएगा इस कर्व्ड पार्ट को जब इधर फोल्ड किया, अगर मैं और क्लियर दिखाऊं तो सिर्फ इतना सा कर्व्ड पार्ट अंदर की तरफ पूरा इधर टच करेगा और इधर वाला पार्ट जब इधर कर रहा हूं, मतलब ये वाला पार्ट, इतना सा पार्ट जब इधर फोल्ड कर रहा हूं तो ये पूरा इधर से टच करता हुआ हम इसको एज्यूम करते हुए चलेंगे। अब यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, इन्होंने यहाँ पे जब इसको ऐसे फोल्ड कर दिया तो ऊपर से फिर नीचे की तरफ भी फोल्ड किया। तो जैसे ही ऊपर से नीचे फोल्ड किया तो यहाँ पे इन्होंने एक ट्रायंगल काटा है और आप देख रहे हैं यहाँ पर ये जो लाइन है इस लाइन से एक छोटा सा गैप दिख रहा है इस ट्रायंगल को जब काटा। तो वापस इस पेज पेपर को जो मैंने ऊपर से नीचे फोल्ड किया था, मैं जब वापस इसको रिफोल्ड करूंगा, मतलब इसको वापस रीओपन करूंगा, तो रीओपन करने पे जो ट्रायंगल यहाँ नीचे की तरफ काटा था वो ही ट्रायंगल मुझे ऊपर बना हुआ दिखेगा, ठीक है। इस तरीके से ये ट्रायंगल दिखेगा वापस जब मैं ओपन करूंगा ऊपर की तरफ। अब यहां पे ध्यान देना, वापस जब ये वाला साइड खोलूंगा तो ये वाला साइड खोलने पे देखिए यहां पे ट्रायंगल था, ठीक है, यहां पे ट्रायंगल था, और वापस रीओपन करने पे ये सर्कल जो यहां से गया है, देखिए ब्लू पेन से अगर इस चीज को आप समझेंगे तो ये सर्कल जो यहां से गया है ट्रायंगल इसकी दूरी पे कटा हुआ है। तो वापस जब रीओपन होगा तो यहां पे भी एक ट्रायंगल दिखेगा और यहां पे भी एक ट्रायंगल दिखेगा, ये ऊपर ये नीचे। और वापस इस पार्ट को जब मैं ओपन करूंगा, ये वाला पार्ट जब वापस ओपन किया जाएगा तो एक ट्रायंगल यहां ऊपर दिखेगा आपको और एक ट्रायंगल यहां नीचे दिखेगा। इस तरीके से दिखने वाला ड्राइंग आपको सिर्फ नजर आ रहा है बी और डी में, ठीक है। अब बी और डी में आपको नजर आ रहा है तो आप देखिए ऊपर ट्रायंगल नीचे, ऊपर ट्रायंगल नीचे, ऊपर ट्रायंगल नीचे, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे। तो ये हमारे ट्रायंगल क्लियर हो गए। अब एक चीज और ध्यान से देखिएगा कि यहां पे भी कट लगाया है, ये जो कट लगाया है वापस पेपर खोलने पे, ठीक है, ऊपर की तरफ खोलने पे तो एक कट तो नीचे था, ये ट्रायंगल था। अब वापस जब मैं खोलूंगा तो ऊपर से नीचे की तरफ भी यहाँ पे एक कट दिखेगा और यहाँ पे भी एक कट दिखेगा, तो ऊपर नीचे कट दिखेगा, ठीक है। अब ऊपर नीचे कट दिखेगा वो सिर्फ इसमें है, ठीक है, यहाँ पर कोई कट नहीं है, आउटर सर्कल्स में कोई कट नहीं है, तो मैं इस कारण बी को कट लगा रहा हूँ, ए को कट लगा रहा हूँ, सी को कट लगा रहा हूँ। मैं यहाँ पर कह रहा हूँ कि क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर डी होना चाहिए। क्यों डी हुआ? तो ये चीज मैंने आपको क्लियर कर दी है। ठीक है, हमें जब इनिशियल चीज देखनी है, जब हमने फोल्ड किया है तो ये फोल्ड इसी तरीके से हमें एज्यूम करके चलना है कि पूरा यहाँ तक फोल्ड किया है। ठीक है, कई जगह पे गलती क्या होती है आपसे कि आप इस तरह के फोल्ड को एज्यूम कर लेते हो, जो कि गलत फोल्ड है। ठीक है, अगर इस तरह का फोल्ड होता तो डेफिनेटली यहाँ पे भी एक डॉटेड लाइन होती, जो कि नहीं है, सेंटर में डॉटेड लाइन नहीं है। हम इसको डॉटेड मानते हुए पूरा इधर पार्ट हम फोल्ड होते हुए देखेंगे, ये पूरा इधर फोल्ड होता हुआ दिखेगा। क्लियर है? तो इस चीज को एज्यूम करना है, इस चीज को नहीं करना, बस। तो फाइनली आंसर डी ऑप्शन है। आंसर चेक कर लेते हैं। यस, देखिए हमारा ग्रीन टिक भी जो आया है वो डी ऑप्शन की तरफ हमें यहाँ दिख रहा है। तो इस प्रकार से हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व कर लिया। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंथ क्या कह रहा है। सेवेंथ क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पे सेवेंथ क्वेश्चन में कह रहा है कि आपके पास जो पेपर है वो ट्रायंगुलर पेपर है और ट्रायंगुलर पेपर में एरोज नहीं दिए, फोल्डिंग पार्ट नहीं दिया। तो जब फोल्डिंग पार्ट नहीं दिया होता, जब एरोज नहीं दिए होते, तो हमें डार्क लाइन को फोल्डिंग मानते हुए मूव करना है। यहाँ पे मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ कि अगर आप देखें तो पेपर में डॉटेड लाइन इधर है, डॉटेड लाइन का मतलब कोई चीज इधर थी उसको इधर से इधर फोल्ड कर दिया, तो अब ट्रायंगल राइट ट्रायंगल है जो कि एक पार्ट दूसरे पार्ट के ऊपर आ गया। इसी के बाद हमने ऊपर वाली पार्ट में यहाँ डॉटेड दिखाया, इस डॉटेड का मतलब यह है कि ऊपर वाला पार्ट नीचे फोल्ड हो गया, तो आपका ट्रायंगल ये बेसिकली यहाँ पर ये है, और रेड पेन से अगर ये दिखाऊं तो ये भी ट्रायंगल का ही पार्ट है। तो इस तरीके से आपका पार्ट ये बन गया। तो आपने पहले पेपर को इधर फोल्ड किया, फिर ऊपर से नीचे फोल्ड किया, ठीक है। तो फोल्डिंग कैसे है, एक तो फोल्डिंग इस तरफ है, ठीक है, दूसरी फोल्डिंग ऊपर से नीचे है, मतलब ये वाली फोल्डिंग है, ठीक है। तो एरो मैंने बना दी है, तो यहाँ पे एरो नहीं भी बने हो तो आपको डॉटेड लाइंस को फॉलो करते हुए चलना है। अब देखिए जब चीज फोल्ड होके हमें मिल गई तो यहाँ पे मैंने कर्व्स काटे हैं, ये ये सर्कल काटा है यहाँ पर, तो बेसिकली मैंने एक कर्व काट दिया। मैंने कैसा कर्व काट दिया, अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे ये कुछ एक बॉक्स एज्यूम कर लो, मैंने यहाँ से भी सर्कल और यहाँ से भी सर्कल काट दिया, तो दो सर्कल काटे हैं मैंने कुल मिला के। ये जो दो सर्कल काटे हैं और पेपर को जब दोबारा ऊपर की तरफ ओपन किया जाएगा तो आप देखेंगे यहाँ पे देखो ये जो सर्कल कटा है ये वापस ऊपर की तरफ ओपन होने के बाद यहाँ पे कुछ सर्कुलर फॉर्मेशन दिखेगा, यहाँ पे भी आपको एक सर्कल बनता हुआ दिखेगा, आपको यहाँ पे सेमी सर्कल दिखेगा कुल मिला के। ये वाला पार्ट दिखेगा पहली बात जब ऊपर की तरफ खोलेंगे।
और दूसरा यहाँ पर आपको एक सर्कल कटा हुआ दिखेगा, क्योंकि आपने एकदम एज से चीज को काट दिया, एज से चीज काट दी तो यहाँ पे ऑलरेडी सर्कल दिखेगा और यहाँ पे ये हेमिस्फीयर दिखेगा जब पेपर को ऊपर खोलोगे। वापस इधर से इधर खोलोगे तो ये सर्कल पूरा हो जाएगा और जो सर्कल यहाँ काटा था वही सर्कल आपको यहाँ कटा हुआ दिखेगा। तो ऐसा कुछ आपको ऑडी साइन जैसा दिखेगा। वहां पे ऑडी साइन में क्या सर्कल के ऊपर सर्कल बनता है, तो आपको तीन सर्कल एक साथ दिखेंगे और ये तीन सर्कल एक साथ आपको सिर्फ ए डायग्राम में दिख रहे हैं, बाकी कहीं नहीं दिख रहे। यहाँ पे तो ट्रायंगल ही कट किया है, तो ट्रायंगल तो हमने कर्व काटा ही नहीं। यहाँ पे बॉक्स काटा है, बॉक्स हमने काटा ही नहीं। यहाँ पे ये कुछ ऐसी स्ट्रेट लाइन बन गई है, तो ये चीज तो थी ही नहीं। गोला आप सर्कल देखेंगे तो सिर्फ A option is the best option जो हमें टिक करने वाला यहाँ नजर आ रहा है। तो मैं ऐसा कहूंगा कि क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में आंसर ए है। क्लियर है ये चीज? चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। सात क्वेश्चन हमने कर लिए। कमेंट बॉक्स में आप कमेंट देते जाइए कि भाई आपको चीजें समझ आ रही हैं, यहाँ तक आपके सॉल्यूशन जब आप सॉल्व देख रहे हैं, जो आप सॉल्यूशंस वॉच कर रहे हैं, आपके आंसर सही हैं या गलत है। ठीक है, तो येस और नो में जवाब दीजिए। सही आ रहा है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। एट्थ क्वेश्चन में क्या कह रहा है, पेपर को मैंने ऊपर से नीचे फोल्ड किया। अब जब पेपर को ऊपर से नीचे फोल्ड किया तो ये वाला पार्ट जब नीचे फोल्ड किया तो हम समझेंगे कि ये जो ऊपर का पार्ट था ये फोल्ड होके इसके ऊपर आ गया। ठीक है, ये ऊपर आ गया और यहां से यहां आ गया, तो मतलब ये ओवरलैप कर गया। तो नीचे वाले लाइन को, नीचे वाले फिगर को अगर मैं ब्लू पेन से दिखाऊं, ये वाली चीज ऊपर फोल्ड हुई तो यहां पर कुछ इस प्रकार से आप समझने की कोशिश करना कि नीचे की चीज जब ऊपर फोल्ड हुई है, देखो एरो ऊपर की तरफ है, तो नीचे की चीज जब ऊपर फोल्ड हुई है तो ये ऊपर पार्ट चला गया। ठीक है, और जब ऊपर की नीचे फोल्ड हुई है, रेड पेन से अगर मैं इमेजिन करवाऊं तो ये देखिए ये भी ऊपर से नीचे फोल्ड हुआ है। ठीक है, तो ऊपर से नीचे फोल्ड हुआ है। यहां पर रेड लाइन मैं ऐसे दिखा देता हूं, देखिए ये रेड लाइन, ये रेड लाइन और ये नीचे फोल्ड हो गया, तो एक फोल्ड ऊपर एक फोल्ड नीचे। ठीक है, ये पेपर मिला। फिर इसको हमने लेफ्ट से राइट फोल्ड किया और जैसे ही लेफ्ट से राइट फोल्ड किया, यहां पे ये जो आपने कर्व काटा, ठीक है, तो वापस अनफोल्ड भी करोगे, जैसे ही इस चीज को इधर खोलोगे तो ये जो आपने शेप यहाँ पे you type का दिख रहा है, ये you type का शेप आपको यहां पे भी नजर आएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। और इससे दूरी पे ये जो आपने ट्रायंगल काटा है, यही ट्रायंगल आपको यहां नजर आएगा। ठीक है, ये वापस अनफोल्ड कर रहे हैं। अब इस पेपर को जब मैं ऊपर की तरफ खोलूंगा तो ये जो यू यहां काटा था, ये यू शेप अंदर बनता हुआ यहां पे भी नजर आएगा और नीचे वाला पार्ट खोलने पे यहां पे भी नजर आएगा, यहां पे भी नजर आएगा और यहां पे भी नजर आएगा। तो टोटल तीन यू आपको साइड में नजर आ रहे हैं।
अब ये जो दो ट्रायंगल आपने मार्क किए थे, ये दो ट्रायंगल जब ऊपर वाला पार्ट आप करोगे तो वाटर इमेज ध्यान रखना कि ये ट्रायंगल इन्वर्टेड हो जाएगा। मतलब अभी ये लाइन जो नीचे थी, अब ये ट्रायंगल आपको ऐसा नजर आएगा कुछ इस प्रकार से, ठीक है। और ऊपर से जब यहाँ खोलोगे तो यहाँ पे भी एक वाटर इमेज बनती हुई नजर आएगी। तो आपको वाटर इमेज और मिरर इमेज का ध्यान रखते हुए जब Paper Cutting पे ध्यान दोगे तो आपको कुछ ऐसा इमेज पूरा खुलने के बाद दिखने वाला है, ठीक है। अब ये चीज कहाँ दिख रही है, तो देखिए इन्वर्टेड ट्रायंगल्स यहाँ पे हमें नजर आ रहे हैं, लेकिन नीचे वाला पार्ट इन्वर्टेड नहीं है। ये ट्रायंगल्स इन्वर्टेड नहीं है, ये इन्वर्टेड होने चाहिए थे, ये ऐसे होने चाहिए थे, जो कि इन्वर्टेड नहीं हुए, तो इसलिए ए गलत, बी गलत। आंसर कहाँ है, सी और डी में है। तो देखो यहाँ पे इन्वर्टेड ट्रायंगल दिख रहे हैं, ये ट्रायंगल तो अपनी जगह पे दिख रहे हैं, ठीक है, ये ट्रायंगल भी अपनी जगह दिख रहे हैं, ये ट्रायंगल भी अपनी जगह दिख रहे हैं, नीचे वाले ट्रायंगल इन्वर्टेड दिख रहे हैं। अब ऊपर वाले ट्रायंगल पे आ जाते हैं, तो ऊपर वाले ट्रायंगल भी इन्वर्टेड है। इन्वर्टेड ट्रायंगल यहाँ नहीं दिख रहे, ये तो सीधे ही दिख रहे हैं वैसे के वैसे ही, तो ये सी फिगर गलत। इसका मतलब यहाँ पे देखो इन्वर्टेड ट्रायंगल दिख रहा है, तो इन्वर्टेड ट्रायंगल मतलब आंसर डी है। अभी तो मैं एजेस पे गया ही नहीं, अगर आप एजेस पे भी ध्यान देते हैं तो देखिए यहाँ पे भी you formation, यहाँ पे भी you formation, यहाँ पे भी you formation, total you तीन और यहाँ पे तीन दिखेंगे, तो तीन इधर तीन इधर। क्लियर है ये चीज। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर एट का डी आंसर हमारा जवाब है। बोर्ड कर लेते हैं क्लियर, आंसर देखते हैं। यस, ग्रीन टिक भी हमारा डी ऑप्शन पे हमें नजर आ रहा है। चलिए तो फाइनली आठ क्वेश्चन हमने यहाँ कर लिए हैं। दो लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ और टेंथ, इस वीडियो को पूरा देखिए और इनके सॉल्यूशन भी चेक कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देखिए, पेपर नीचे से ऊपर फोल्ड हुआ, फिर जब नीचे से ऊपर फोल्ड हुआ तो इधर से इधर फोल्ड हुआ, मतलब सिर्फ मेरे पास पेपर इतना है। और यहाँ पे जैसे ही मैंने सेंटर में ये काट दिया तो एक चीज समझ आ रही है, सेंटर में अगर कर्व काट दिया तो पूरा पेपर खुलने के बाद सेंटर में आपको एक सर्कल बनता हुआ नजर आएगा, ठीक है। तो ये सर्कल सेंटर में कहाँ है, आप देखिए यहाँ पे सर्कल नहीं बन रहा, यहाँ पे जो सर्कल बना है इसके सेंटर में डॉट लगा दिया, यहाँ जो सर्कल बना है इसके सेंटर में डॉट लगा दिया, बट यहाँ पे एक प्योर सर्कल मिल रहा है। मैं डायरेक्ट आंसर बोल रहा हूँ सी ऑप्शन, ए बी और डी रॉन्ग है, ठीक है। तो सेंटर में हमें सर्कल मिलेगा, अभी तो मैं बॉक्स की तरफ जा ही नहीं रहा, ठीक है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन होना चाहिए। बोर्ड करते हैं क्लियर, देख लेते हैं। यस, आंसर सी हमारा आ रहा है।
लेकिन यहाँ पर देखिए अब मिस्टेक कहाँ होती है, आप कहते हैं सर यहाँ पे ट्राइंगल कटा है तो हमने तो ट्राइंगल देखा तो यहाँ पे ट्राइंगल बन रहा था, ऐसा नहीं है। जब ये ट्राइंगल चार पार्ट में खुलेगा तो यहाँ पे बेसिकली आपको बॉक्स बनता हुआ नजर आएगा, और ये ट्राइंगल जो पार्ट है ये आपने कट लगाया था, ये ट्राइंगल, तो जब पूरी चीज खुलेगी तो ये बॉक्स बनता हुआ नजर आएगा, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी बॉक्स। तो ये पूरा प्योर इमेजिनेशन पे डिपेंड है, आपको पता होना चाहिए जब पेपर के एज पे कट लगाया जाता है तिरछा और पूरा ओपन किया जाता है तो वहाँ पे बॉक्स बनता है, ठीक है, चार साइड मिलती हैं प्रॉपर कट के साथ। चलिए तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का आंसर है आपका सी ऑप्शन। मूव करते हैं, लास्ट क्वेश्चन का आंसर भी चेक कर लीजिए। लास्ट क्वेश्चन में टेंथ क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि पेपर को इधर से इधर, इधर से इधर फोल्ड किया, ठीक है, दोनों तरफ फोल्ड करने के बाद मैंने सेंटर में कुछ ऐसा शेप बनाया है और ये वाला शेप सेंटर में वैसे का वैसे ही रहेगा जैसा है। अब आप वापस पेपर खोलेंगे तो ये शेप सेंटर में ही रहेगा और ये शेप सेंटर में बी, सी और डी में नजर आ रहा है। यहाँ पर अगर आप देखें तो ये बहुत लंबे लंबे बार्स इस तरीके से कट दिख रहे हैं, तो ये तो वैसे ही गलत हो गया, ए ऑप्शन ये गलत है, ठीक है। अभी, अभी हमें क्या नजर देना है, तो अब हमें ये देखना है कि यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें तो ये वाला तो चलिए गलत हो गया, तो सेंटर में ये शेप बना रहेगा, ये वाला शेप हमें बी सी डी तीनों में नजर आ रहा है। इसके बाद एक चीज मैं डी क्यों कट करूंगा, डी भी मैं कट कर दूंगा, रीजन ये है कि इस तरह का शेप, ये जो शेप बना हुआ है तो ये शेप कहीं पे भी हमें बनता हुआ नहीं नजर आ रहा है। यहाँ पे जब मैं पेपर क्योंकि इधर से इधर फोल्ड किया था तो मैं इस लाइन को मान लेता हूं कि ये पेपर जब इधर से इधर फोल्ड किया तो इतना पार्ट ओपन होगा और ये पार्ट जब वापस ओपन होगा तो यहाँ पे इस पार्ट के ऊपर सिर्फ ये वाली लाइन इधर से ऐसी और इधर से ऐसी लाइन बनती हुई नजर आएगी, ठीक है, और ये इधर से ऐसा वी बनता हुआ नजर आएगा, ये चीज। तो ये एकदम बराबर में कहाँ नजर आ रहा है, वो मुझे सिर्फ सी में नजर आ रहा है। डी बी में भी अगर आप देखें तो बी में ये वाला पार्ट छोटा और कॉर्नर बड़े नजर आ रहे हैं, तो इस हिसाब से इसका आंसर सी होना चाहिए, ठीक है। एक बार चेक कर लेते हैं क्या इसका आंसर सी है, तो बोर्ड कर लेते हैं, क्लियर आंसर सी है या बी है? आंसर बी है। अच्छा, इसका रीजन क्या है, आंसर बी है, तो यहाँ पर जो साइड में बन रहा पार्ट है ये बराबर दिखा रहा है, मतलब पेपर क्योंकि अंदर फोल्डेड था यहाँ पर, तो ये जो पार्ट है ये पार्ट पूरा बराबर नजर आ रहा है, यहाँ पे ये पार्ट छोटा नजर आ रहा है, इसलिए इन्होंने सी को मार्क नहीं किया है। तो ये छोटा नहीं है, ये इसके बराबर नजर आएगा यहाँ पर, और बराबर में यहाँ नजर आ रहा है, इसलिए इन्होंने बी को मार्क किया है। तो इस कारण मैं कहूंगा क्वेश्चन नंबर टेंथ का आंसर इन्होंने बी मार्क किया है। क्लियर है? तो आंसर इसका बी है, और वो रीजन ये था कि ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट इक्वल नजर आ रहा है।
क्लियर है? चलिए मूव करते हैं। फाइनली हम आपको ये बता देते हैं कि विदाउट एनी एडवर्टाइजमेंट आप DPP 1, DPP 2 और थ्योरी पार्ट कहाँ वॉच कर सकते हैं। अगर आपको सर्च करने में कुछ इशू आ रहा है यूट्यूब चैनल पे, तो आप सिंपल गूगल राजा के पास आइए, गूगल राजा के पास टाइप करिए आप magnet brains dot com. Type करते ही जो इंटरफेस ओपन होगा उस इंटरफेस पे आप देखेंगे एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज के हेड के नीचे यहाँ पे NTSE ऑप्शन है। NTSE को क्लिक करते ही आपके सामने वो सारी टीचर्स जो Stage 1 की तैयारी करवा रही हैं, तो NTSE Stage 1 की अगर आप तैयारी कर रहे हैं नेशनल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन की, तो ये सारी टीचर्स जो Stage 1 की तैयारी करा रही हैं, साइंस हो, आपका मैथ्स हो या आपका सोशल साइंस हो, तो तीनों टीचर्स आपके सामने, विभूति मैम, राहुल सर और रिया मैम। इसी के साथ में मेरे द्वारा, मतलब आपके अपने अभिषेक चौहान सर द्वारा आपको तैयारी करवाई जा रही है मैट की। आपको मेरे टॉपिक्स या जिन भी टीचर्स के टॉपिक्स को वॉच करना है, तैयारी करनी है, यहाँ पे देखिए नीचे एक ऑप्शन है वॉच नाउ, वॉच नाउ पे क्लिक करिए। जैसे ही आप वॉच नाउ पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने पूरा उन टीचर द्वारा पढ़ाया हुआ प्रॉपर अरेंज मैनर में वॉच चैप्टर वाइज वीडियोस, ठीक है, इसके नीचे आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा। आपको जो सा टॉपिक वॉच करना है उस टॉपिक पे क्लिक करिए। टॉपिक पे क्लिक करते ही वीडियो रन होना स्टार्ट। तो इतना आसान है घर बैठे बैठे तैयारी करना, वो भी 100% फ्री एजुकेशन। इसका मतलब एकदम ऐसा नहीं है कि आपको सब्सक्रिप्शन चार्ज पे करना है, कुछ पे नहीं करना, कहीं पे किसी स्टेज पे भी आपको कुछ पे नहीं करना। कंप्लीट कोर्स 100% फ्री। ये पूरा इन्फॉर्मेशन आप अपने जूनियर्स के साथ, अपने सीनियर्स के साथ, आप अपने दोस्तों के साथ और रिलेटिव्स के साथ जरूर शेयर करिए। तो सब इन्फॉर्मेशन शेयर करते रहिए, लिंक आपको बन के मिलेगी, आप किसी भी सोशल मीडिया पे इसको शेयर कर सकते हैं। इसी के साथ में लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिए, क्योंकि टीचर का मोटिवेशन यहीं से बढ़ता है। सब्सक्राइब करने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि चैनल का बेल आइकन दबाने से जो भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड हो रही है आपसे रिलेटेड वो पहले आपको मिल जाए, तो इसके लिए आपको बेल आइकन दबाना ज़रूरी है। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में नए डीपीपी में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Bye and take care.